और कैबिनेट मंत्री और सुभासपा अध्यक्ष OP Rajbhar से News1India के संवाददाता एस के वाजपेयी ने खास बात की। उन्होंने इस बातचीत में क्या कुछ कहा, उन्हें सुनते हैं।
सरकार के कैबिनेट मंत्री और सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष OP Rajbhar. मंत्री जी, जिस तरीके से अब दूसरे प्रदेशों में आप एक्टिव हो रहे हैं, आपने दो दिवसीय सम्मेलन अपना जो था वो मुंबई में किया, तो क्या चीजें उसमें रहीं? आप कह रहे हैं कि अब दूसरे स्टेट में भी अपना संगठन खड़ा करेंगे, वहां पर भी चुनाव में जाएंगे, तो क्या कुछ तैयारी है?
कि संगठन खड़ा करेंगे नहीं, खड़ा किए हुए हैं, चाहे बिहार हो, चाहे उत्तराखंड हो, झारखंड हो, छत्तीसगढ़ हो, चाहे महाराष्ट्र हो, चाहे गुजरात हो, हम तेरह प्रांतों में पार्टी का संगठन खड़ा किए हुए हैं। और राष्ट्रीय अधिवेशन महाराष्ट्र में करने का उद्देश्य कि चुनाव आ रहा है, चुनाव लड़ना भी है, लोगों के लोगों में जागृति पैदा करना कि आगे जो चुनाव आएगा वहां पार्टी चुनाव लड़ेगी। जो बम्बई शहर में जो उत्तर भारतीय लोग 48% लोग हैं और उनकी उपेक्षा हो रही है वहां, वो खाली वोट देने की मशीन बन के रह गए हैं। इस नाते राष्ट्रीय अधिवेशन करके उनको इस बात का एहसास कराया गया है कि आपका भी हक है, आप अपने हक के लिए तैयार होइए। पार्टी की जो विचारधारा है उस विचारधारा को हम लोग जन जन तक पहुंचा करके हम चुनाव मैदान में तैयारी भी कर रहे हैं। और उसी के साथ साथ पूरे देश में पार्टी के जो तय हुआ है विचारधारा को, उसको जन जन तक हम लोग पहुंचाएंगे।
आप उत्तर प्रदेश से लेकर केंद्र तक भारतीय जनता पार्टी के साथ एनडीए गठबंधन में हैं और जिन जिन राज्यों में करीब छह से सात राज्य हैं जहां आने वाले साल भर के अंदर चुनाव होंगे, तो उन राज्यों में भी बीजेपी के साथ रहेंगे या अकेले खुद अपने बल पर चुनाव लड़ेंगे?
अरे हमारा गठबंधन यहाँ उत्तर प्रदेश में है, अगर हुआ महाराष्ट्र में गठबंधन करेंगे तो गठबंधन करेंगे, बिहार में करेंगे तो करेंगे, नहीं तो हम खाली बाजा बजाएंगे। जो हमारे नेता हैं वो चुनाव नहीं लड़ेंगे। वहां भी बड़ी बड़ी रैली करते हैं हमारे नेता, दस हजार, पंद्रह हजार, बीस बीस हजार की रैली करते हैं, विधानसभा की तैयारी कर रहे हैं। तो गठबंधन होगा तो गठबंधन के साथ रहेंगे, नहीं गठबंधन होगा तो पार्टी चुनाव लड़ेगी।
पसमांदा समाज के कुछ संगठनों की तरफ से अभी मांग उठाई जा रही है, उनको पूरा लाभ नहीं मिल पा रहा आरक्षण का और इस विषय पर भी काम होना चाहिए।
देखिए, पासमानदा समाज के जो बारह जातियों ने डिमांड रखा है अनुसूचित जाति में शामिल करने की, हम उनकी मांग के साथ हैं, उनकी लड़ाई के साथ हैं। उन, आज उनकी आवश्यकता है। उनको कांग्रेस ने धोखा दिया, उनको सपा ने धोखा दिया, उनको बसपा ने धोखा दिया। ये धोखा खाए हुए लोग आगे आ रहे हैं तो ओम प्रकाश राजभर भारतीय समाज पार्टी उनकी लड़ाई के साथ खड़ी रहेगी।
सुप्रीम कोर्ट का जो आदेश अभी आया था, इसके पहले हाई कोर्ट का भी है, जो आरक्षण को लेकर मामला है, जिसमें बहुत सारे विपक्षी दलों ने पूरे देश भर में आंदोलन किया, उसको किस तरीके से देखते हो, क्या मान रहे हैं?
देखिए, कांग्रेस पार्टी, समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी, ये तीनों पार्टी अमीरों को आरक्षण देना चाहते हैं कि अमीरों को आरक्षण मिलता रहे, गरीबों को न मिले। गरीबों को बरगला करके सुप्रीम कोर्ट का फैसला था कि कोटे में कोटा, जो आरक्षण अनुसूचित जात अनुसूचित जनजाति को मिल रहा है उसमें जो गरीब कमजोर को नहीं मिल पा रहा है उस आरक्षण को बांट करके, पिछड़ी जाति में जो आरक्षण है उसको बांट करके जो गरीब कमजोर लोग हैं उनको दिया जाए। लेकिन ये इतने चतुर हैं कांग्रेसी, इतने चतुर हैं समाजवादी, इतने चतुर हैं बसपाई कि ये गरीबों को बरगला करके आरक्षण का लाभ जो ले रहा है वो तो सड़क पर नहीं आया, वो तो ऑफिस में बैठ करके दफ्तर में काम कर रहा है, वो मजा ले रहा है, बंगले में रसमलाई काट रहा है। उन गरीबों को ला करके बहका करके कि आपका आरक्षण खत्म हो रहा है, भारतीय जनता पार्टी आरक्षण खत्म कर रही है, उनको गुमराह करके रोड पर ला करके प्रदर्शन करा रहे हैं। ये शुद्ध रूप से कांग्रेस बसपा सपा के लोग ये अमीरों के हितैषी हैं, गरीबों के दुश्मन हैं।
तो आपकी पार्टी की तरफ से कोई ऐसा कार्यक्रम चलाया जाए जिसमें ये चीज उन लोगों तक पहुंचाई जाए जिनके लिए आदेश हुआ है?
अब हम अगले महीने हम लोग पोल खोलो आंदोलन शुरू करेंगे कि ये सपा बसपा कांग्रेस के लोग सुप्रीम कोर्ट के फैसले को सही फैसला क्या है उसको हम जनता के बीच में बताएंगे और ये सपा बसपा कांग्रेस के लोग जो गलत प्रचार कर रहे हैं इनकी पोल खोलेंगे।
उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी और कांग्रेस गठबंधन में है, लेकिन सीटों को लेकर दिक्कत चल रही है। कांग्रेस ने पांच सीटें उत्तर प्रदेश में मांगी हैं, जिसका प्रस्ताव बनाकर भी अपने केंद्रीय नेतृत्व को दे दिया है कि सपा से मांगो। दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी कह रही है कि अगर दूसरे प्रदेशों में राजस्थान या हरियाणा जैसे राज्यों में अगर कांग्रेस उनको सीटें नहीं देती तो उत्तर प्रदेश में भी हम नहीं देंगे।
वो चित्तू कांता है सर, <laughs> ये दोनों चित्तू कांता है, ऐसा लड़ते रहेंगे और अंतिम क्षण दोनों मिल के रहेंगे। जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी एनडीए गठबंधन के साथ जहां अलग हुए तो खत्म।
बिल्कुल, ये उत्तर प्रदेश के कैबिनेट मंत्री और सब सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष OP Rajbhar हैं, जो कह रहे हैं कि जहां तक पसमांदा का सवाल है, उनके जो मांग है उसके साथ हम खड़े हैं। कैमरामैन अमित शाहनी के साथ मैं S K Vajpayee, news one India, Lucknow.